दोस्तों, राज्य सरकार द्वारा जो है पटवारी की होने वाली परीक्षाओं की पूरी तरह से नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है, तो मैं उसका वीडियो का जो है ओल्ड question paper मैं इस वीडियो में प्रोवाइड कर रहा हूं। दोस्तों नमस्कार दोस्तों, मैं हूं कृष्णा और आप सभी का स्वागत करता हूं अपने इस YouTube channel Abhyas online class में। दोस्तों इस वीडियो को आप लगातार देखती है बिना स्किप किए हुए, क्योंकि हम इसमें ओल्ड क्वेश्चन के पेपर की बात करेंगे जो पिछले वर्ष क्वेश्चन पूछा गया उससे संबंधित किस तरह के क्वेश्चन आते हैं और इस तरह किस तरह के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, आपको पूरी जानकारी इससे वीडियो में मिल जाएगी। इसलिए वीडियो को बिना स्किप किए हुए आप लगातार देखिए। दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो नीचे आपको रेड बटन पर दिखाई दे रहा होगा सब्सक्राइब, वहाँ उस बटन पर क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन करें, ताकि मेरे द्वारा अपलोड किया गया वीडियो आप बिना किसी मिस्टेक के, बिना किसी रुकावट के लगातार वॉच कर सकोगे, क्योंकि दोस्तों बेल आइकन को क्लिक करना बहुत ही ज़रूरी होता है। तो दोस्तों हम लोग चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा ये आज का जो है टॉपिक, जिसमें हम लोग बात करेंगे ओल्ड question paper जो है सामान्य चेतना से संबंधित। दोस्तों इससे कुल 35 क्वेश्चन आता है और दोस्तों एक क्वेश्चन एक एक नंबर का रहता है, तो दोस्तों इसलिए ये क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट हो जाता है ये पार्ट, जिसमें सभी प्रकार के जो है संविधान से संबंधित, अर्थशास्त्र से संबंधित, विश्व का भूगोल, भारत का भूगोल, भारत के इतिहास और विश्व का इतिहास से संबंधित के साथ साथ विज्ञान के भी बहुत सारे प्रश्न इसमें पूरी तरह से शामिल होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारे आज का वीडियो। तो दोस्तों इसमें पहला जो प्रश्न दिया हुआ है, इसमें जो है प्रीवियस ईयर का जो क्वेश्चन है उसमें, तो इसमें दिया हुआ है जोग जो है जलप्रपात किस नदी पर बनाया गया है। तो दोस्तों जोग जलप्रपात जो बनाया गया है साबर न, जो है सारावती नदी पर बनाया गया है। तो दोस्तों इसका जो है बी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, जम्मू को जम्मू को श्रीनगर से जोड़ने वाला दर्रा कौन सा है? तो जम्मू को श्रीनगर से जोड़ने वाला जो दर्रा है वो दोस्तों बनिहाल दर्रा है। आप इसके बारे में पढ़े होंगे जियोग्राफी में, जो जम्मू है और श्रीनगर को दोनों को जोड़ने वाला दर्रा क्या कहलाता है? बनिहाल दर्रा कहलाता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, चिल्का झील किस राज्य में स्थित है? वेरी सिंपल क्वेश्चन दोस्तों, इसको आपका आंसर आपको पता ही होगा। तो दोस्तों चिल्का झील जो स्थित है वो उड़ीसा में है और चिल्का झील जो है सबसे निकटतम जो है दोस्तों जो है ये झील माना जाता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न अगला प्रश्न है दोस्तों, प्रश्न नंबर है 89, बल्ब के फूटने से जोर से आवाज़ होती है, ऐसा इसलिए होता है दोस्तों, ऐसा क्यों होता है दोस्तों? क्योंकि क्या होता है, बल्ब के बाहर की वायु अंदर निर्वात में एकाएक घुसती है, या ऑप्शन दो पढ़ लेते हैं, बल्ब के अंदर वायु एकाएक घुसती है। ऑप्शन सी क्या है, बल्ब के अंदर के फिलामेंट के जो है कट जो है फटने से तेज आवाज़ आती है। तो दोस्तों ये तो बिल्कुल भी नहीं है, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों इस तरह ऐसी कोई घटना नहीं है। उसमें क्या होता है, बल्ब के जो बाहर है उसकी वायु अंदर निर्वात में घुसती है। ये भी क्या है पूरी तरह से गलत है, क्योंकि बल्ब के अंदर गैस भरा होता है, वो निर्वात की स्थिति नहीं होती। निर्वात मतलब क्या होता है, जहाँ पास भी गैस नहीं हो वो क्या कहलाता है, निर्वात कहलाता है। लेकिन क्या होता है, बल्ब के अंदर वायु एकाएक घुसती है दोस्तों, वायु क्या होता है, एकाएक घुसती है, इस वजह से क्या हो जाएगा, इसका जो बी ऑप्शन है पूरी तरह से सही हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरह क्या हो जाएगा, इसका बी ऑप्शन है सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, विधान परिषद की संरचना के विषय में क्या क्या है। तो दोस्तों विधान परिषद से संबंधित अब प्रश्न इतनी कठिन आ गया है कि दोस्तों इसमें कूट से संबंधित भी प्रश्न पूछा जा गया है। तो दोस्तों इसमें जो पहला पॉइंट दिया हुआ है एक बटे तीन, मतलब क्या हो जाएगा इसमें जो है तैंतीस प्रतिशत सदस्य राज्यपाल द्वारा मनोनीत की जाती है। अगला पॉइंट है एक दशमलव एक बटे तीन, मतलब तैंतीस सदस्य विधानसभा द्वारा निर्वाचित किए जाते हैं। उसके बाद दिया है वन पॉइंट एक बटे छः सदस्य स्नातकों द्वारा निर्वाचित किया जाता है। अगला है एक बटे बारह सदस्य स्नातकों द्वारा निर्वाचित किए जाते हैं। अगला पॉइंट दिया है एक बटे बारह सदस्य शिक्षकों द्वारा निर्वाचित किए जाते हैं। अगला पॉइंट दिया हुआ है एक बटे छः सदस्य शिक्षकों द्वारा निर्वाचित किया जाता है। अगला प्रश्न, अगला पॉइंट जो इसमें दिया है समस्त सदस्य बहुमत से निर्वाचित किए जाते हैं। अगला पॉइंट दिया है अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली द्वारा निर्वाचित किए जाते हैं। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर है वो क्या है, ऑप्शन नंबर सी दो चार पाँच आठ है ना दोस्तों। इसमें क्या है इसका सी ऑप्शन दो चार पाँच आठ। तो दो चार पाँच आठ में हम लोग इसमें देख लेते हैं दोस्तों, दो चार पाँच आठ यही क्या है दोस्तों सही है। मतलब जो है एक बटे तीन सदस्य जो होते हैं दोस्तों विधानसभा द्वारा निर्वाचित किए जाते हैं। जो दोस्तों विधान परिषद क्या होता है, राज्य में स्थित होता है। दोस्तों चुनिंदा राज्य है जहाँ पास विधान परिषद रखा गया है दोस्तों, तो वही से क्या होता है उसी विधानसभा से एक बटे तीन मतलब क्या होता है तैंतीस प्रतिशत जो सदस्य हैं वो विधान परिषद में चुने जाएंगे। उस अगला पॉइंट देख लेते हैं, एक बटे बारह सदस्य स्नातकों द्वारा निर्वाचित किए जाते हैं, ये बिल्कुल सही है। और साथ ही साथ एक बटे बारह सदस्य शिक्षकों द्वारा निर्वाचित किए जाते हैं। और इसके अलावा दोस्तों और जो सही है वो अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली द्वारा जो है सदस्य निर्वाचित किए जाते हैं। तो दोस्तों इस तरह ये चारों ऑप्शन जो है सही हो जाएगा और ऑप्शन जो है सी दो चार पाँच आठ सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न भी क्या है दोस्तों, विधान परिषद से ही संबंधित है। विधान परिषद को का जो है कोई नामांकित सदस्य यदि सदन में अपने नामांकन के छः माह बाद किसी राजनीतिक दल का सदस्य बनता है तो क्या होगा। मतलब दोस्तों अगर वो क्या है किसी राजनीतिक दल में बिलोंग करता है और छः महीने बाद वो दल बदल देता है तो इस समय क्या हो जाएगा दोस्तों, उस समय जो होगा तो उस समय क्या होगा, वह सदन की सदस्यता हेतु अयोग्य घोषित कर दिया जाएगा। तो वो क्या हो जाएगा, सदन के योग्य नहीं है, वो सदस्य के सदस्य के रूप में नहीं गिना जाएगा, वो अपना पद से क्या हो जाएगा, बर्खास्त हो जाएगा। तो दोस्तों इसका ए ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। वह सदन का सदस्य बना रहेगा तो यह बिल्कुल भी नहीं बना रहेगा। सदन का सभापति इस विषय पर निर्णय लेगा, बिल्कुल निर्णय नहीं लेगा क्योंकि उसे तुरंत बर्खास्त कर दिया जाएगा। अगला इसमें पॉइंट दिया है अध्यक्ष इस विषय का निर्णय लेगा, तो दोस्तों उसमें निर्णय नहीं लेगा क्योंकि वो क्या होगा ऑलरेडी अपने पद से बाहर चला जाएगा। तो इसका जो है ए ऑप्शन जो है पूरी तरह से सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, यदि विधानसभा के किसी सदस्य की अयोग्यता का कोई प्रश्न उठता है तो क्या हो जाएगा। तो दोस्तों अगर विधानसभा के किसी एमएलए का है ना, कोई विधायक है उस पर अयोग्यता का प्रश्न उठता है तो उस समय क्या होगा? तो राष्ट्र विषय जो है राष्ट्रपति को भेज दिया जाएगा, विषय राज्यपाल को भेज दिया जाएगा, या विषय जो है भारत के निर्वाचित आयोग को भेज दिया जाएगा, या विषय सदन के अध्यक्ष को भेजा जाएगा। तो दोस्तों ये उस समय क्या हो जाएगी, उसी स्थिति में राज्यपाल को जो है वो आदेश जो है सूचना दी जाएगी और उसका अंतिम निर्णय क्या होगा वो वही बताएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, जब आपातकाल की घोषणा जो है प्रवर्तन में होता है तो विधानसभा का पाँच वर्ष का कार्यकाल पूर्ण हो जाने पर के बाद उसकी अवधि एक बार में एक वर्ष के लिए कौन बढ़ाता है दोस्तों? तो उस समय जो बढ़ाता है सांसद बढ़ाता है। जब जब आपातकाल की घोषणा हो जाती है तो उस समय जो बढ़ाने का आदेश जो मिलता है जो है संसद से दिया जाता है और वो राष्ट्रपति द्वारा बढ़ाया जाता है। तो दोस्तों उसमें जो प्रस्ताव देता है वो संसद होता है। तो दोस्तों डी ऑप्शन जो है इसका सही हो जाएगा। अगला प्रश्न फिर से कूट से संबंधित है दोस्तों। प्रश्न इसमें दिया हो निम्नलिखित में से कौन सा सर्वोच्च न्यायालय के प्रारंभिक क्षेत्राधिकार में नहीं है? तो निम्नलिखित में से जो है दोस्तों सर्वोच्च न्यायालय के प्रारंभिक क्षेत्राधिकार में जो नहीं है वह है दोस्तों इसमें जो दिया हुआ है क्या है, पहला जो दिया है दो राज्यों के मध्य विवाद, दो जो है केंद्र और किसी राज्य के मध्य विवाद, ऑप्शन थ्री जो तीसरा दिया है राष्ट्रपति के चुनाव पर विवाद, चौथा दिया है उपराष्ट्रपति के चुनाव पर विवाद, पांचवा दिया है लोकसभा के सदस्य के चुनाव पर विवाद और छठवां दिया है राज्यसभा के सदस्य के जो है चुनाव पर विवाद। तो इसमें कौन सा दिया दोस्तों, कौन सा सर्वोच्च न्यायालय के प्रारंभिक क्षेत्राधिकार में नहीं है, मतलब जो सर्वोच्च न्यायालय है उसके अधिकार में कौन कौन सी चीज़ें नहीं है। तो दो राज्यों के मध्य अगर विवाद होता है तो वो कहाँ जाता है, सर्वोच्च न्यायालय के पास जाता है, है ना। तो दोस्तों तो इस तरह दोस्तों इसमें पाँच और छः जो है पूरी तरह से क्षेत्राधिकार जो है पूरी तरह से गलत है, पाँच और छः जो है उसके क्षेत्र में नहीं आता। तो दोस्तों लोकसभा के जो सदस्यों का चुनाव का विवाद होता है वो लोकसभा अध्यक्ष ही संभालता है और राज्यसभा के सदस्यों का जो चुनाव होता है वो राज्यसभा के सभापति संभालते हैं, मतलब उपराष्ट्रपति संभालता है। तो दोस्तों इससे संबंधित दो राज्यों के मध्य विवाद होता है तो राज्य जो है मुख्य न्यायाधीश द्वारा सर्वोच्च न्यायालय में देखा जाएगा, केंद्र और किसी राज्य के मध्य विवाद होगा उसे भी सर्वोच्च न्यायालय देखेगा, राष्ट्रपति संबंधी उपराष्ट्रपति संबंधी जितने भी मामले होगा वो सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश द्वारा देखा जाएगा। तो दोस्तों इसका सी ऑप्शन जो है पूरी तरह से सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न नंबर है पंचानवे, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत एक नागरिक को विदेश यात्रा का अधिकार दिया जाता है? तो दोस्तों विदेश यात्रा का अधिकार जो उसे मिला है अनुच्छेद इक्कीस जो है जो है दोस्तों ये पूरी तरह से जो है ये मौलिक अधिकार के अंतर्गत आता है और मौलिक अधिकार जो है भाग तीन में पूरी तरह से वर्णित है हमारे मौलिक अधिकार के रूप में। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ छिहत्तर में सॉरी तीन सौ छत्तीस में तथा यथा परिभाषित जिला न्यायाधीश में निम्नलिखित में से कौन सा सम्मिलित नहीं है? तो दोस्तों जो जिला न्यायाधीश है उसमें कौन सा चीज़ है जो है सम्मिलित नहीं है, सम्मिलित नहीं है। तो चार नौ दस जो है इसमें सम्मिलित नहीं है। तो दोस्तों जो इसमें कौन कौन सा नहीं है, चार नौ और दस जो है इसमें पूरी तरह से सम्मिलित नहीं है। तो दोस्तों जो सम्मिलित है उसी के बारे में बात कर लेते हैं, जो सम्मिलित नहीं है उसे बारे में बात करने से कोई जो है फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों उसे हमें याद नहीं रखना है। तो दोस्तों जिला न्यायाधीश जो है तीन सौ छत्तीस के अंतर्गत है, तो उसमें क्या है, नगर सिविल न्यायालय का न्यायाधीश, अतिरिक्त जिला न्यायाधीश, संयुक्त जिला न्यायाधीश, मुख्य जो है प्रेसिडेंट मजिस्ट्रेट, अतिरिक्त मुख्य प्रेसिडेंट मजिस्ट्रेट, सत्र न्यायाधीश और इसके अतिरिक्त जो है अतिरिक्त सत्र न्यायाधीश जो है इसमें पूरी तरह से शामिल है दोस्तों। और इसमें जो है जो है मुंसिफ जो है मुंसिफ मजिस्ट्रेट और जिला मजिस्ट्रेट, उसके साथ साथ अतिरिक्त जिला मजिस्ट्रेट इसमें शामिल नहीं होंगे दोस्तों। अगला प्रश्न इसमें जो दिया हुआ है, निम्नलिखित में से कौन एक गैस का उपयोग प्रथम विश्व युद्ध में रासायनिक हथियार के रूप में हुआ था? दोस्तों जो प्रथम रस युद्ध हुआ था इसमें उस समय इसके जो है हथियार के रूप में जो प्रयोग किया गया था वो हुआ था दोस्तों मस्टर्ड गैस। मस्टर्ड गैस जो होता है दोस्तों, ऑप्शन जो है इसमें बी ऑप्शन जो है सही होगा। मस्टर्ड गैस जो होता है दोस्तों ये एक प्रकार का आंसू निकालने वाला गैस होता है, अश्रु गैस में इसका यूज़ मस्टर्ड गैस का प्रयोग किया जाता है, है ना दोस्तों। इसमें तरह कार्बन मोनोऑक्साइड जो है और हाइड्रोजन जो साइनाइड है और मिथाइन आइसोसाइनाइड एम आई सी है ना, ये सब क्या है उस ये प्रयोग नहीं किया गया था। इसका जो सही ऑप्शन है मस्टर्ड गैस, जो अश्रु गैस के रूप में किया उपयोग किया जाता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, कृषि और संबंध क्षेत्रों में किसे शामिल नहीं किया गया है? कृषि एवं संबंध क्षेत्रों में शामिल नहीं किया गया है वो क्या है, खनन एवं उत्खनन, है ना दोस्तों। फसल एवं पशुधन ये कृषि के अंतर्गत आता है, वानिकी या बगीचा या बागबानी ये कृषि के अंतर्गत आता है, मत्स्य पालन भी कृषि के अंतर्गत आता है, लेकिन खनन एवं जो उत्खनन ये अलग विभाग आ जाता है जो पूरी तरह से सरकारी विभाग के अंतर्गत आता है। तो दोस्तों इसका डी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। वर्ष, अगला प्रश्न देख लेते हैं, वर्ष दो हज़ार पंद्रह, दो हज़ार, वर्ष दो हज़ार चौदह पंद्रह में भारत की आर्थिक वृद्धि दर के को बढ़ाने में अधिकतम योगदान किस क्षेत्र ने किया है? तो अधिकतम जो क्षेत्र योगदान दिया गया है वो सेवाएं हैं दोस्तों, जो पूरी तरह से आर्थिक वृद्धि दर को बढ़ाया है। कृषि एवं संबंध क्षेत्र और वानिकी क्षेत्र और ये दोस्तों इसमें उतना खास नहीं वृद्धि हुआ है, अधिक योगदान जो हुआ है वो सेवाओं में हुआ है। तो इसका जो है सी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा, व्यापम भी इसे सही उत्तर लिया है दोस्तों। अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न नंबर है सौवां, निम्नलिखित में व्यय प्रबंधन आयोग गठित करने का उद्देश्य क्या नहीं है? तो दोस्तों जो व्यय जो है व्यय प्रबंधन आयोग जो होता है पूरी तरह से क्या होता है दोस्तों, कहाँ कहाँ खर्चा हुआ है, ये सब व्यय का क्या करता है, वो ब्यौरा अपने पास रखता है। तो इसका जो गठन करने का मुख्य उद्देश्य नहीं है, वो नहीं क्या है दोस्तों, सरकार की आय में वृद्धि करना। व्यय का वो उसका कोई ये निश्चित नहीं है दोस्तों, क्योंकि सरकार की आय में वृद्धि कराया जा सके। क्योंकि इस जो है व्यय प्रबंधन आयोग का मुख्य कार्य क्या है, व्यय को सुधारना, मतलब जहाँ पास व्यय हो वहीं पास व्यय करना, बे मतलब बेफू क्या कहा जा सकता है उसको कि बेफुजीली का जो खर्च होता है जो सरकार द्वारा किया जाता है उस पर पूरी तरह से ध्यान रखा जाता है, जो व्यय प्रबंधन आयोग होता है उसके द्वारा। राजकोषीय सुदृढ़ करना, मतलब उसे कठोर तरीके से राजकोष है उसे संभाल के रखना। अधिकतम उत्पादन प्राप्त करना, मतलब किसी भी विभाग द्वारा उत्पादन हो, हो रहा है जिससे क्या हो जाएगा, आय में वृद्धि हो, इस पर उसे पूरी ध्यान रखता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, भारत में वर्ष 2014-15 में किसकी राज सहायता घटी थी? तो जिसकी दोस्तों वो है पेट्रोल की राज सहायता जो है घटी थी, जिसकी वजह से पेट्रोल के दामों में कमी हुई थी और क्या हुआ, पेट्रोलियम का दाम धीरे धीरे घटा था। तो दोस्तों इसी तरह खाद्य है, उर्वरक है, इसमें कोई परिवर्तन नहीं आया था, लेकिन पेट्रोल जो है उसमें परिवर्तन देखने को मिला था। अगला प्रश्न ले सकते हैं, भारत में किसे वित्तीय समावेश योजना के रूप में जाना जाता है? तो वित्तीय समावेश योजना के तहत जाना जाता है प्रधानमंत्री धन जन धन योजना। तो प्रधानमंत्री जन धन योजना के तहत दोस्तों लगभग डेढ़ करोड़ जो है दोस्तों प्रत्येक राज्य में इस तरह दोस्तों अधिक से अधिक खाता खोला गया था, जिसे P M J D Y के नाम से भी जाना जाता है, प्रधानमंत्री जन धन योजना। प्रत्येक मतलब जीरो बैलेंस में इसमें आप अकाउंट खोल सकते हो। इसके अलावा दोस्तों संसद आदर्श ग्राम योजना, जन बंधु कल्याण योजना, ये सब उसमें जो है वित्तीय समावेश में शामिल नहीं है। वित्तीय मतलब क्या होता है दोस्तों, पैसे संबंधित किस में आता है, प्रधानमंत्री जन धन योजना के तहत। अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न नंबर है 103, वर्ष 2020 में कौन सा राज्य भारत की जनसंख्या वृद्धि जो है जनसंख्या की औसत आयु से आगे अधिक रहा है? मतलब जनसंख्या जो है दोस्तों 2020 में ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि राज्य सरकार जो है, कौन सी राज्य सरकार है जो जनसंख्या की औसत आयु से आगे हो जाएगा। तो दोस्तों अभी क्या है, उपरोक्त सभी, क्योंकि जो है क्या हो रहा है, केरल, तमिलनाडु, हिमाचल प्रदेश के साथ साथ अन्य भी राज्य हैं जहां पास लगातार जनसंख्या वृद्धि हो रही है। तो उपरोक्त सभी को क्या लिया है, सही आंसर लिया गया और वही सही है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, वर्ष 2021 तक वैश्विक ताप में 2 डिग्री सेंटीग्रेड से कम बनाए रखने के लिए विश्व कितना गीगा टन कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जित कर रहा है? तो दोस्तों अपने जो तापमान है उसे कम करने के लिए, ग्लोबल वार्मिंग को कर करने के लिए जो गीगाबाइट है मतलब 2900 गीगा टन करने का निर्णय जो लिया है वो भारत सरकार द्वारा। तो दोस्तों इसके माध्यम से क्या होगा, जो तापमान होगा लगातार नहीं बढ़ेगा, वैश्वीकरण में क्या हो जाएगा, उसको जो ग्लोबल वार्मिंग है वो धीरे धीरे कम होगा दोस्तों। इससे इसी कारण उसे जो है उसका जो सही ऑप्शन है उनतीस सौ गीगा टन। अगला प्रश्न देख लेते हैं, प्रश्न नंबर है 105, कथन ए, इसमें क्या दिया है, कोयला आधारित थर्मल पावर प्लांट्स के का जो कारण अम्ल वर्षा होती है। तो दोस्तों कोयला आधारित थर्मल पावर प्लांट के कारण अम्ल वर्षा होती है, ये कारण है। और इसका जो ये कथन है दोस्तों, और कारण क्या है इसका हम लोग पढ़ लेते हैं। कोयले के दहन से कार्बन के ऑक्साइड मुक्त होते हैं। तो इसके आधार पर जो है ऑप्शन को देख लेते हैं क्योंकि और उत्तर भी उसी का क्या होगा ये भी देख लेते हैं। तो दोस्तों पहला ऑप्शन दिया है दोनों कथन ए और मतलब दोनों जो है कथन ए और कारण आर सत्य है एवं कारण आर कथन ए की जो है सही व्याख्या करता है। तो दोस्तों अगला ऑप्शन है दोनों कथन ए तथा कारण बी सत्य है परंतु कारण आर कथन ए की सत्य व्याख्या नहीं करता है। तो और अगला ऑप्शन जो दिया है उसमें कथन ए सत्य है परंतु कारण आर गलत है। अगला ऑप्शन दिया है कथन ए गलत है परंतु कारण जो है आर सही है। तो दोस्तों इसका जो है बी ऑप्शन सही है क्योंकि क्या हो जाएगा, दोनों कथन जो है ए तथा बी सत्य है, क्योंकि दोस्तों कोयला आधारित होता है उसमें कार्बन मोनोऑक्साइड होता है, जिसकी वजह से क्या होता है कार्बन मोनोऑक्साइड जो होता है वायुमंडल के सल्फर डाइ सल्फर से क्रिया करके सल्फर ऑक्साइड जिसे एस ओ टू के नाम से जाना जाता है वो आपस में क्रिया करते हैं और कोयले के दहन से दोस्तों ऑक्साइड मुक्त होता है। तो जैसे ही कोयला मुक्त होता है दोस्तों ऑक्साइड मतलब ऑक्सीजन है ना, ऑक्साइड बोला तो उसमें कार्बन डाइऑक्साइड अधिकतर रहता है, कार्बन मोनोऑक्साइड भी अधिक रहता है, तो उसमें ऑक्साइड क्या होता है मुक्त होता है, जो वातावरण के सल्फर से सब से क्या होता है सल्फर जो तत्व है उसे मिलकर सल्फर डाइऑक्साइड का निर्माण करता है और वो अम्ल के रूप में क्या होता है वो एक खट्टा होता है, तो वो अम्ल के रूप में वर्षा होता है। तो दोस्तों इस तरह सही सही व्याख्या जो है इसमें पूरी तरह से तो नहीं कर रहा है, लेकिन क्या हो जाएगा बी ऑप्शन जो है सही होगा इसके अकॉर्डिंग। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है 106, निम्नलिखित में से कौन सा रेडियो एक्टिव तत्व नहीं है? तो दोस्तों रेडियो एक्टिव तत्व जो नहीं है, फ्रेंसियम जो है रेडियो एक्टिव तत्व है, रेडियम भी है, एक्टेटियम भी है रेडियो एक्टिव तत्व, लेकिन जर्केमियम जो है रेडियो एक्टिव तत्व के रूप में नहीं गिना जाता है। तो ये एक प्रकार का अर्धचालक के रूप में गिना जाता है जर्केमियम। तो इसका बी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, निम्नलिखित में से किस हार्मोन में आयोडीन होता है? तो किसमें हार्मोन में आयोडीन होता है? थायरॉक्सिन जो है तत्व उसमें हार्मोन में आयोडीन होता है दोस्तों। उसी के साथ साथ जो है इसमें टेस्टोरॉन है, प्रोजेक्ट जो है प्रोजेस्ट्रॉन है और इंसुलिन। इंसुलिन के बारे में आप जानते ही होंगे, जिसमें क्या होता है मीठापन का अधिक से अधिक होता है, तो इनमें तीनों में नहीं होता है आयोडीन, लेकिन थायरॉक्सिन जो होता है उसमें आयोडीन उपस्थित होता है। तो इसका ए ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा युगल जो है गलत रूप से सुमेलित है? तो जो इसमें गलत रूप से जो सुमेलित है दोस्तों वो क्या है इसमें देख लेते हैं। पहला क्या है सिल्वर आयोडीड, जिसे कृत्रिम वर्षा कराया जाता है। दोस्तों सिल्वर आयोडाइड के माध्यम से क्या किया जाता है, कृत्रिम वर्षा कराया जाता है। कॉपर सल्फेट जो है क्या होता है, नीला थोथा के नाम से भी जाना जाता है। दोस्तों सी यू एस ओ फोर और साथ ही साथ सेवन एच टू ओ है ना, मतलब ये क्या होता है, ये कॉपर सल्फेट के साथ हाइड्रोजन जो मिलते हैं तो क्या होता है, नीला थोथा का निर्माण इसमें होता है। तो ये क्या हो जाएगा, सही होगा। और उसी तरह जो देख लें सोडियम बाइकार्बोनेट, जिसे क्या होता है, बेकिंग सोडा के नाम से भी जाना जाता है। सोडियम बाइकार्बोनेट होता है, सोडियम बेक जो होता है बेकिंग सोडा, मतलब ये बिल्कुल भी सही है दोस्तों। और इस तरह अगर सोडियम बाइकार जो होता है, अगर मान लो सोडियम बाई को हटाकर उसमें केवल कार्बोनेट होता है तो क्या होता है, धावन सोडा के नाम से जाना जाता है। उसमें दिया है दोस्तों सोडियम हाइड्रोक्साइड, जिसे क्या कहा जाता है, कास्टिक सोडा के नाम से भी जाना जाता है, जो क्या है पूरी तरह से गलत है दोस्तों। सोडियम हाइड्रोक्साइड को N A O H, sodium का फार्मूला क्या है एन ए और हाइड्रोजन का क्या है ओ एच, इसे कास्टिक सोडा नहीं किया जाता है दोस्तों। कास्टिक सोडा किसे कहा जाता है, के ओ एच को कहा जाता है। और ये सोडियम हाइड्रोक्साइड है, सोडियम एन ए ओ एच है, है ना, एन ए ओ एच है तो क्या है, सोडियम हाइड्रोक्साइड है। और कास्टिक सोडा क्या कहा जाता है, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड को कास्टिक सोडा के नाम से जाना जाता है। किसे पोटेश-, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड को क्या कहा जाता है, कास्टिक सोडा के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, उत्तर वैदिक काल में कृषि अर्थव्यवस्था के विकास में निम्नलिखित में से कौन सा महत्वपूर्ण कारक था? तो दोस्तों जो इसमें लौह तकनीकी महत्वपूर्ण कारण था उत्तर वैदिक काल में। उससे पहले दोस्तों तांबा का खोज हो चुका था, तांबे की तकनीकी भी वहाँ आ चुकी थी, लेकिन क्या होगा दोस्तों उत्तर वैदिक काल में कृषि अर्थव्यवस्था के अंतर्गत जो है महत्वपूर्ण लौह तकनीकी का प्रयोग स्टार्ट हो गया था। अगला प्रश्न देख लेते हैं, समुद्रगुप्त द्वारा पराजित दक्षिणापथ तथा दक्षिण भारत के कितने शासकों का उल्लेख जो है प्रयाग प्रशस्ति में उल्लेख मिलता है। दोस्तों जो है समुद्रगुप्त द्वारा जो वर्णित था दोस्तों उसमें पूरी तरह से जो है बारह प्रयाग प्रशस्ति है, जिसमें छत्तीसगढ़ का भी नाम आपको वहाँ देखने को मिलेगा। उसमें से उन प्रशस्तियों में दोस्तों बारह नाम आपको देखने को मिलेगा। तो इसका जो है सी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, दिल्ली सल्तनत में के विघटन का लाभ उठाकर निम्नलिखित में से किस राजवंश ने जौनपुर में अपने स्वतंत्र राज्य की स्थापना की? तो जौनपुर में जो है दोस्तों जूनागढ़ ने क्या किया था, जौनपुर शहर को बताया बसाया था। और जो है उसके इसी शहर में जो है दिल्ली सल्तनत के जो राजा थे उस उसी के शासनकाल में स्वतंत्र रूप से जो टर्की थे, टर्की जो थे दोस्तों उन्होंने अपना राजवंश को स्थापित किया था। तो दोस्तों इसका जो है ए ऑप्शन जो है पूरी तरह से सही हो जाएगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, मुगल साम्राज्य के विघटन का लाभ उठाते हुए इनमें से किस एक स्वतंत्र राज्य अवध की स्थापना की थी? तो दोस्तों सहदत खां जो है उनकी जो है स्वतंत्र अवध की स्थापना इनके द्वारा की गई थी। तो दोस्तों इसका ए ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। उन्नीस, अगला प्रश्न देख लेते हैं। 1905 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के बनारस अधिवेशन में इनमें से किसने सर्वप्रथम स्वराज्य की मांग की थी? तो दोस्तों गोपाल कृष्ण गोखले हैं जिन्होंने जो है प्रथम बार जो है स्वराज्य की मांग की, की, की थी राष्ट्रीय कांग्रेस के बनारस अधिवेशन में। तो देखें दोस्तों दादा भाई नौरोजी भी हैं, बहुत सारा ऑप्शन लिया जाता है, लेकिन इसका सही ऑप्शन क्या है? गोपाल कृष्ण गोखले, जो व्यापम द्वारा सही आंसर लिया गया है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, इनमें से किसके नेतृत्व में 1921 के उत्तरार्ध में असहयोग आंदोलन के दौरान संयुक्त प्रांत को एक आंदोलन का सूत्रपात हुआ? तो दोस्तों मदा जो है मदारी पासी जो नाम के व्यक्ति थे उन्हीं के माध्यम से ये एक आंदोलन का सूत्रपात किया गया था 1921 में, और उन्हीं के नेतृत्व करता थे मदारी पासी। ये काफ़ी डीपली क्वेश्चन है दोस्तों, अगर आप इतिहास पढ़े होगे तो मदारी पासी के बारे में आप बिल्कुल भी नहीं पढ़े होगे। तो दोस्तों इसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी इकट्ठी कीजिए। अगला प्रश्न देख लेते हैं, युवाओं, कृषकों और कामगारों में राष्ट्रीय चेतना को जगाने हेतु भारत भगत सिंह ने 1926 में निम्नलिखित में से कौन सा संगठन स्थापित किया था? तो दोस्तों नौजवान भारत सभा का गठन किया गया था। तो दोस्तों 1926 में भगत सिंह द्वारा युवकों मतलब नौजवान जो थे युवक, किसान और साथ ही साथ जो बेरोजगार व्यक्ति थे और साथ ही साथ जो कामगार व्यक्ति थे उनका एक संगठन बनाया गया। उस संगठन का क्या नाम था? नौजवान भारत सभा के नाम से वो चला था। अगला प्रश्न देख लेते हैं, निम्नलिखित में से किस प्रकार की तरंगों का उपयोग रात में देखने वाले नाइट विजन कैमरे में होता है दोस्तों? तो नाइट विजन कैमरे में जो यूज़ किया जाता है वो लाइट होता है दोस्तों, अवरक्त किरणों का प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों रेडियो तरंग होता है जो सामान्य तौर पर नहीं दिखता, सूक्ष्म तरंगें भी नहीं दिखती, लेकिन दृश्य तरंगें मात्र सात कलर की होती हैं जो अंधेरे में बिल्कुल भी काम नहीं आता दोस्तों। तो अवरक्त किरणें हैं जिनका उपयोग जो है कैमरे के रूप में, नाइट विजन के रूप में किया जाता है। तो दोस्तों इसका जो सही ऑप्शन है वो ऑप्शन सी जो है पूरी तरह से सही है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, मंगलोर बंदरगाह के मंगलोर बंदरगाह से किस खनन क्षेत्र का लौह अयस्क निर्यात होता है? तो दोस्तों जो है वहाँ से कुद्रेमुख, कुद्रेमुख क्या है दोस्तों? कर्नाटक में स्थित है, जहाँ पास से मंगलोर बंदरगाह से निकाले गए लौह अयस्क निर्यात किया जाता है। दोस्तों कुद्रेमुख में क्या है, लोहे का सबसे बड़ा खदान है जो कर्नाटक में स्थित है। भारत का सबसे बड़ा खदान कहाँ है? कुद्रेमुख में स्थित है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, नर्मदा एवं तापी नदियों के मध्य कौन सी पर्वतमाला स्थित है? तो दोस्तों जो नर्मदा नदी एवं तापी जो नदी है उनके मध्य जो पर्वतमाला स्थित है वो सतपुड़ा जो नदी है, सतपुड़ा पर्वतमाला स्थित है। दोस्तों इसमें जो नर्मदा नदी जो दी गया है वो अमरकंटक से निकलता है। अमरकंटक जो है मध्य प्रदेश में स्थित है। और साथ ही साथ दोस्तों इसमें और भी एक और नदी निकलता है जो अमरकंटक से निकलता है, वो है सोन नदी। जो है है ना, नर्मदा नदी और सोन नदी दोनों क्या होता है, अमरकंटक से निकलता है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, इनमें से कौन सी नदी दरार घाटी से होकर बहती है? तो दोस्तों नर्मदा नदी है जो दरार घाटी से होकर आगे बहता है। तो अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, चेरापूंजी निम्नलिखित में से किस पहाड़ी पर स्थित है? तो दोस्तों चेरापूंजी जो स्थित है वो है खासी पहाड़ी पर स्थित है। दोस्तों गोरा और गारो खासी आप एक साथ पढ़े होंगे, है ना। तो दोस्तों गारो खासी क्या है, वहीं पास चेरापूंजी नाम का जगह है, लेकिन जो चेरापूंजी वास्तविक में इस लोकेशन है उसका, वो खासी जो पर्वत है वहाँ स्थित है। तो दोस्तों सर्वाधिक उस जो है वर्षा होने वाला जो क्षेत्र था क्या था, चेरापूंजी था। लेकिन अभी वर्तमान में क्या हो गया है, वो जगह बदल गया है और वो क्या हो गया है, मानसीन राम। मानसीन राम जो जगह है मतलब चेरापूंजी से लगभग आठ किलोमीटर दूर है मानसीन राम, वहाँ पास क्या होता है, सबसे ज़्यादा वर्षा होती है। तो दोस्तों इस तरह मैंने इस वीडियो में पूरा दोस्तों जो है जनरल एप्टीट्यूड मतलब जनरल जो सामान्य चेतना के प्रश्न जो था पूरे 35 क्वेश्चन को कवर किए हैं पूरे आंसर सहित। दोस्तों I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो। अच्छा लगा हो तो लाइक करें, साथ ही साथ कमेंट करें कि अगर कोई क्वेश्चन आकर आपको डाउटफुल रखता है तो कमेंट करें, और साथ ही साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने व्हाट्सअप ग्रुप में, फेसबुक ग्रुप में, इंस्टाग्राम में, जितने भी स्टडी मटेरियल ग्रुप हैं ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करें। दोस्तों अगर मेरे चैनल पर आप नए हो तो नीचे आपको रेड बटन दिखाई दे रहा होगा, वहाँ पास लिखा होगा सब्सक्राइब, उस बटन पर क्लिक करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लें ताकि मेरे द्वारा अपलोड किया गया वीडियो आप बिना किसी रुकावट के लगातार वॉच करते रहोगे। तो दोस्तों इसके अलावा और भी मैं वीडियो अभी अपलोड करता रहता हूँ, तो ज़रूर सब्सक्राइब करो, नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लें। Thank you, इस वीडियो को पूरा देखे इसलिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। All the best.